नमो नारायण मित्रों, मैं राहुलेश्वर स्वागत करता हूं आपका आपके अपने प्रोग्राम Bhagya Manthan में। मित्रों, आज हम बात करेंगे श्रावण मास में पड़ने वाली नाग पंचमी के बारे में। भगवान शिव त्रिदेवों में मुख्य शक्ति के रूप में जाने जाते हैं। वैसे तो ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों एक ही हैं, परंतु गुण, धर्म, सृष्टि संबंधित कार्यों के हिसाब से अलग-अलग कार्यों के लिए जाने व पहचाने जाते हैं। श्रावण मास मुख्य रूप से भगवान शिव की पूजा का महीना है। इस माह में शिव परिवार और उनसे संबंधित सभी शक्तियों के पूजन का विधान है। इस मास में प्रत्येक दिन कोई ना कोई व्रत या विशेष पूजा आती है, जिसमें शुक्ल पक्ष की पंचमी के दिन नागों के पूजा का विधान है। पंचमी तिथि को नागों के पूजन के विशेष महत्व होने के कारण ही इस दिन को नाग पंचमी के नाम से बुलाया जाता है। बंगाल के कई क्षेत्रों में नाग पंचमी शुक्ल पक्ष की जगह कृष्ण पक्ष को मनाई जाती है। नाग पंचमी के बारे में एक प्रचलित कथा है कि एक बार माता के श्राप के कारण नागलोक जलने लगा। तब गौ माता के परम पवित्र दुग्ध से ही प्रचंड अग्नि की शांति हुई थी और नागलोक जलने से बच पाया था। उसी दिन से पंचमी को नागों की बाम्बियों में गाय के कच्चे दूध को डालने का नियम बन गया और यह नियम आज तक चला आ रहा है। ऐसा कहा जाता है, पंचमी के दिन माता के श्राप के प्रभाव की तमस से सर्प विचलित हो जाते हैं। जब उनकी बाम्बियों में गाय का कच्चा दूध डाला जाता है तो उन्हें इस श्राप की तमस से शांति मिलती है। वेद और पुराणों में बताया गया है कि नागों की उत्पत्ति महर्षि कश्यप और उनकी पत्नी कद्रू से हुई थी और इनका निवास पाताल में बताया जाता है। पौराणिक ग्रंथों में भी कई जगह नागों की पूजा का विधान बताया गया है। इनकी उपस्थिति भगवान विष्णु की शैया के रूप में, भगवान शिव के कंठ के आभूषण के रूप में और सूर्य रथ के समीप सदा के लिए बताई गई है। ऐसा भी बताया जाता है कि पृथ्वी शेषनाग के फन पर ही स्थित है, जो कि परम सत्य भी है। हाल ही में हुए शोधों से इस बात की पुष्टि हुई है कि सभी ग्रह, जिनमें पृथ्वी भी शामिल है, गोल कक्षा में नहीं घूमते, बल्कि सर्पीली कक्षा के रूप में घूमते हैं। वैदिक घटनाक्रमों को हमारे मनीषियों ने कथा रूप में इस प्रकार बांधा हुआ है जिससे सृष्टि का गूढ़ रहस्य केवल वही लोग समझ पाएं जो बुद्धिमान और इन गूढ़ रहस्यों को समझने योग्य हैं।
आइए अब हम जानें नाग पंचमी के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। पहले जानेंगे क्या करना चाहिए। पहला, आज के दिन शिवलिंग के दर्शन जरूर करने चाहिए और शिवलिंग का गाय के कच्चे दूध से अभिषेक करना चाहिए। दूसरा, आज के दिन नागों के चित्र का दर्शन करने के पश्चात नवनाग स्तोत्र का पाठ करना चाहिए और भूमि, हवा, पानी, भौतिक और अभौतिक रूप से सर्प जहां भी रहते हैं उनसे शुभ दृष्टि बनाए रखने के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। तीसरा, गरीब लोगों को दूध का दान करना चाहिए, गरीबों को यथाशक्ति दान देना चाहिए। चौथा, जिन लोगों की जन्म कुंडली में काल सर्प दोष हो उन्हें आज के दिन रुद्राभिषेक करने के पश्चात आठ मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। पांचवा, जिन लोगों की जन्म कुंडली में राहु नीच राशिस्थ हैं या चंडाल योग बनाए हुए हैं उन्हें आज के दिन राहु के जाप करवाने चाहिए। ऐसा करने से तत्काल राहु शांति होती है। आइए अब हम जानेंगे कि इस दिन क्या नहीं करना चाहिए। पहला, नागों को दूध नहीं पिलाना चाहिए। नागों की बाम्बियों में दूध चढ़ाने का नियम है, ना कि नागों को दूध पिलाने का। माता के श्राप से जब नाग लोक जलने लगा तब गाय के परम शुद्ध दूध से अग्नि की शांति करके नागलोक की रक्षा करी गई थी। तब से नागों की बाम्बियों में गाय का कच्चा दूध चढ़ाने का नियम है। दूसरा, आज के दिन भूमि को नहीं खोदना चाहिए, पौधों और हरी सब्जियों को नहीं काटना चाहिए। इसका यह कारण है कि इस माह में वर्षा ज्यादा होती है, हर तरफ हरियाली होती है। ऐसे में पाताल में रहने वाले सर्प भूमि की सतह पर आ जाते हैं। जब आप जमीन खोदते हैं या खेतों में हरी सब्जी काटने जाते हैं तो नाग द्वारा काटे जाने का भय ज्यादा होता है। इसलिए इस दिन जमीन खोदना और हरी सब्जियों को काटना मना किया गया है। तीसरा, आज के दिन किसी चीज को तलने के लिए भी मना किया गया है, क्योंकि श्रावण मास में वर्षा के कारण वात कफ पित्त असंतुलित रहता है और तला भोजन खाने से शरीर में विकार बढ़ जाते हैं। चौथा, यह नागों का पर्व होता है और वह भूमि की सतह पर हर जगह निकल आते हैं। इसलिए इस दिन जमीन के चूल्हों में खुली आग नहीं छोड़नी चाहिए, इससे नागों के झुलसने का खतरा रहता है। पांचवा, इस दिन भोजन बार-बार नहीं करना चाहिए, पूजन के पश्चात एक ही बार भोजन करना चाहिए। नाग पंचमी के दिन नाग पूजा हेतु गायत्री मंत्र हम आपको बता रहे हैं, जो कि आप पूजा में प्रयोग कर सकते हैं। यह इस प्रकार है। ओम भुजंगेशाय विद्महे सर्पराजाय धीमहि तन्नो नागः प्रचोदयात्। आपके लिए नाग पंचमी शुभ और मंगलकारी हो। आज के लिए इतना ही। अब हम आपसे आज्ञा चाहते हैं। ओम नमः शिवाय।
For more latest videos, please subscribe our YouTube channel.